केतु का संबंध हमारी इंटेंशन से है। तो केतु जिस भी प्लेनेट के आगे पीछे होता है तो इस बात का ध्यान रखना है कि आपको उस चीज को लेके अपने इंटेंशन जो है वो बहुत ही क्लियर रखनी, बहुत ही साफ सुथरी रखनी, क्योंकि राहु अगर आपको गुमराह करता है, तो राहु का काम क्या है, अगर राहु किसी को सपोर्ट नहीं करेगा तो आपको गुमराह करेगा। केतु जब आपको डिस्टर्ब करने पे आएगा तो आप की तरफ कोई उस पर्टिकुलर चीज पे ध्यान नहीं देगा केतु का कॉम्बिनेशन जिसके साथ बना होगा। सपोज केतु सैटर्न है तो आपके काम काज से आदमी प्रभावित ही नहीं होगा कभी। मरकरी केतु है तो आपकी चीज की वैल्यू नहीं रहेगी। आप बोलो कितने नॉलेजेबल हैं, लोग आपसे तब तक कनेक्ट होना नहीं चाहेंगे जब तक आपका केतु आपको सपोर्ट नहीं करे। दो चीजें हमारी लाइफ में होता है, या तो लोग हमसे कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है, point number one. Point number two, connect हो रहे हैं अगर तो वो लंबे समय तक टिक नहीं रहे। दोनों ही केसेस में केतु का बहुत बड़ा रोल है। पूरा जो पेड़ आप देखते हो, पेड़ पूरा का पूरा जो आप पेड़ देखते हो, तो पेड़ ऊपर से चाहे जितना मोटा दिख रहा है, चाहे जितना चौड़ा दिख रहा है, चाहे जितना रसीले फलों वाला दिख रहा है, चाहे जितनी अच्छी पत्ती वाला दिख रहा है, लेकिन अगर उसकी जड़ें सही नहीं है तो क्या पेड़ कभी भी पल्लवित हो सकता है? रूट्स, हमारी जो रूट है, हमारी जो जड़ें हैं वो केतु। इसलिए एस्ट्रोलॉजर के लिए, एक ऑकल्ट साइंस में जाने वाले व्यक्ति के लिए सबसे जरूरी चीज क्या है, उसकी नियत सही होना चाहिए। और नियत और नियति दोनों का संबंध केतु से है। अगर नियत आपकी अच्छी है और नियति आपका फेवर कर रही है, प्रकृति आपका फेवर कर रही है, तो आपको इस पर्टिकुलर फील्ड में कोई भी परास्त करने वाला नहीं बैठा है। आप वो वो बातें बोल दोगे, वो वो प्रेडिक्शंस कर दोगे, वो उन उन चीजों को आप बोल दोगे कि सामने वाला हमेशा सरप्राइज ही होके बैठा रहेगा, ठीक है। तो अचंभित करने का डिपार्टमेंट केतु का। केतु नेग्लेक्शन में भी लेके जाता है, नेगेशन में भी लेके जाता है। आपकी पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ रही है तो भी केतु का बहुत बड़ा रोल होगा। आपको लोग देखना भी पसंद नहीं कर रहे हैं तो भी केतु का ही बहुत बड़ा रोल। सूर्य के साथ जब केतु होता है, सूर्य आपको स्टेटस देता है, ठीक है, लेकिन एक स्टेटस का बहुत बड़ा शब्द होता है कीर्ति। सन केतु का कॉम्बिनेशन होता है तो उसको कीर्ति योग बोल दिया जाता है। केतु शनि के साथ अगर बैठा है तो आपके करियर की वजह से आप पीक पे पहुंच सकते हो। शिखरस्थ मतलब एक जो पहाड़ का, एक आप पहाड़ देखते हो और उसका जो एक चोटी देखते हो वो केतु है। पूरा का पूरा जो पहाड़ है वो राहु है। और जो किसी पहाड़ की चोटी होती है, शिखर होता है, जैसे मंदिर का शिखर की का महत्व है ना, जो मंदिर आप जाते हो तो मंदिर का शिखर का महत्व। राम मंदिर में बड़ा विवाद हो गया था कि भाई अब इस टाइम पे स्थापना नहीं हो सकती क्योंकि शिखर नहीं बना है। बात समझ आ रही? जब तक शिखर नहीं बना है तब तक भगवान कैसे विराजमान हो सकते हैं? बड़ी कंट्रोवर्सी रही इन चीजों को लेके, प्रूफ भी करना पड़ा। हुआ कि नहीं? राम मंदिर के टाइम पे देखा होगा आपने, शंकराचार्य जी ने भी विरोध किया। शिखर ही तो केतु है। आपको टॉप पे पहुंचाने की जिम्मेदारी कभी कभी सूर्य की है। सूर्य आपको पॉपुलैरिटी देता है, लेकिन केतु आपका हाथ पकड़ के आपको वहां तक लेके जाता है। इसलिए जितने भी लोगों को नेशनल या इंटरनेशनल अवार्ड्स मिलते हैं उस टाइम पे और उस पर्टिकुलर चीज के पीछे केतु का बहुत बड़ा हाथ होता है। इवन भारत रत्न, ऑस्कर, जितने भी तरीके के और भी बहुत सारे मिलते हैं ना अवार्ड्स साल में, नेशनल इंटरनेशनल बहुत सारे अवार्ड्स मिलते हैं, बिना केतु के सपोर्ट के ऐसे अवार्ड्स आपको मिल ही नहीं सकते। शनि केतु का कॉम्बिनेशन है एक व्यक्ति की कुंडली में और सूर्य का भी कॉम्बिनेशन, लॉरेंस बिश्नोई नाम है, सबके नाक में दम करके रखा हुआ है। और आप उसके बारे में पढ़ो कितना रिलीजियस है, फास्ट करता है, सात्विक खाना खाता है, पूरे पूरे दिन खाने नहीं खाता है, और कहाँ कहाँ तक जड़े गई हैं पता ही नहीं है, कौन कहाँ मार दे किसको। देख रहे हो आप कितना ज्यादा हिडन चीजें हैं, कितनी मिस्ट्री है। पुलिस वालों को नहीं पता है, जो जिनके साथ रहा है उन्हीं को नहीं पता है। मिस्ट्री देख रहे हैं। तो मैं केतु के लिए हमेशा तीन शब्द बोलता हूँ, मिस्ट्री, मिनिस्ट्री और मिस्त्री, तीनों केतु है। जो एक एक ईंट लगा रहा है, मिस्त्री, मिस्ट्री रहस्य, और मिनिस्ट्री मतलब समझ आइए मंत्रालय, डिपार्टमेंट्स। तो आप कभी शिखरस्थ हो गए बिना केतु के सहयोग के नहीं होगे। तो हमारी कुंडली में केतु अगर Jupiter के साथ होता है तो इस बात को इंडिकेट करता है कि आपको अपने हेल्थ, हेल्थ का बहुत ध्यान रखना है, अपने बिहेवियर का बहुत ध्यान रखना है, अदरवाइज ये बहुत तगड़ी डिसीज की तरफ लेके जाता है। अगर आपको अपनी हेल्थ पर भी बहुत ध्यान देना, अपने बिहेवियर पर भी बहुत ध्यान देना है, ऐसा कुछ आपसे ना हो जाए। फास्टिंग बहुत करनी चाहिए जिनके चार्ट में Jupiter केतु का कॉम्बिनेशन हो, और रिलीजियस फास्टिंग की आगे एकादशी है, आज प्रदोष का व्रत है, आज ये वो, खूब करिए, योगा करिए, मंत्र जप, Jupiter केतु का कॉम्बिनेशन, ठीक है। तो पर्सन, प्लेस और थिंग के रूप में केतु को अडॉप्ट करके रखिए अगर Jupiter के साथ केतु है। क्या क्या हो सकता है और प्रेडिक्शंस मैंने आपको लिखाई है, Jupiter केतु का कॉम्बिनेशन होगा तो क्या क्या हो सकता है। तो Jupiter और केतु का अगर एक साथ कॉम्बिनेशन होता है तो व्यक्ति बहुत रिलीजियस हो सकता है, योगा करने वाला हो सकता है, अपनी जड़ों को मानने वाला हो सकता है, अपने धर्म को जानने वाला हो सकता है और उसकी डेप्थ नॉलेज रखने वाला हो सकता है। बिहेवियर अगर अच्छा रहेगा तो ये Jupiter केतु का कॉम्बिनेशन उसको टॉप पे लेके जाएगा। अगर बिहेवियर में कोई भी दिक्कत आएगी तो बहुत ही नेक्स्ट लेवल डिसीज भी हो जाएगी, ठीक है। तो Jupiter और केतु की प्रेडिक्शन मैंने आपको ऑलरेडी पहले बता भी दी है। अब आइए Jupiter से नेक्स्ट हाउस में अगर केतु होगा तो क्या क्या इंपैक्ट आए। जैसा कि मैंने राहु के केस में आपको लिखवाया था, वैसे ही केतु के केस में भी आपको समझना भी है और चीजें लिखनी भी। Jupiter से जब नेक्स्ट हाउस में केतु जाता है तो सेकेंड हाउस जो है वो मैरिटल लाइफ को रिप्रेजेंट करता है। तो दो बातें होती हैं, या तो मैरिटल लाइफ बढ़िया चल नहीं रही होती है, स्मूथली वर्क नहीं करती है, डिटैचमेंट के बहुत बड़े चांसेस हो जाते हैं। दूसरे भाव में अगर राहु आएगा तो भी शादी के मामले में बहुत ध्यान देना है, कहीं आपके साथ चीटिंग ना हो जाए। और केतु मैक्सिमम केसेस में डिटैचमेंट देता है। जिनकी कुंडली में Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु होता है, बारह साल के आसपास की जब एज हो, आप में से किसी के चार्ट में है ट्वेल्व ईयर्स की एज में, लगभग लगभग बारह साल की एज में कुछ वेल्थ लॉस होता है, धन हानि होती है। तो हो सकता है आपके पिताजी ने आपको कुछ दिया हो, कोई वॉलेट आपको ध्यान रखने के लिए दी हो, भाई ने कोई चीज दे दिया हो, वो कहीं गुम जाए, चोरी हो जाए, गिर जाए, मतलब आपसे कुछ ना कुछ ऊपर नीचे होने के बहुत बड़े चांसेस होते हैं। क्योंकि जब भी केतु बैठा होता है दूसरे भाव में, Jupiter से नेक्स्ट हाउस में, तो ये चीजें देता है, ठीक है। देखो दूसरा भाव फैमिली का भी है, परिवार भी है, वेल्थ भी है, मैरिज भी है। जब केतु दूसरे भाव में बैठता है तो मैक्सिमम केसेस में देखने को मिलता है, मैक्सिमम केसेस में देखने को मिलता है कि आप अपनी फैमिली के लास्ट चाइल्ड हो, माता पिता, आपके बाद फिर घर में बच्चे बच्चे ना हुए। मैंने हमेशा एक बात बोली है कि कोई भी एक चीज को देख के कभी भी Astrology में प्रेडिक्शंस नहीं करी जाती है, ना उतने से केवल चीजें मान ली मान ली जाती हैं। लग गया तो अच्छी बात है, नहीं लगता है तो और भी चीजें देखनी होती हैं, फिर कोई बात बोलनी होती है, क्योंकि एक दो जगह से हम वेरीफाई करते ही करते हैं। तो अब अगर चार्ट में आप कह रहे हो कि नहीं सर सेकंड हाउस में केतु भी है और फिर संतान होती है सूर्य, उसके साथ भी केतु का कोई कॉम्बिनेशन आ जाए, तो we can say कि चीजें हो सकती हैं। बात समझ आ गई? लेकिन केवल केतु को देख करके चीजें बोलना थोड़ा सा जल्दबाजी होगी, इसलिए बहुत चीजें ऑब्जर्व करनी है फिर बोलनी है, ठीक है। जब ऐसी कोई कंडीशन बनती है तो व्यक्ति बहुत ही हार्शली बोलने वाला भी होता है, क्योंकि केतु हमेशा दो टूक बात करने पर यकीन रखने वाला होता है। तो ऐसे लोगों को बात घुमानी नहीं आती है, बात बदलनी नहीं आती है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर देना पसंद होता है, चाहे सूर्य की बात हो चाहे केतु की बात हो, ठीक है। तो स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करना पसंद करते हैं। तो कभी कभी आर्गुमेंटिव स्पीच होती है, इसलिए मैक्सिमम केसेस में देखने को मिला है अगर Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु है तो व्यक्ति लॉयर बहुत अच्छा होता है, ठीक है। इस तरीके से चीजें जो हैं वो बोली जा सकती। अगर कोई व्यक्ति जिसके चार्ट में Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु है और या तो वो केतु के प्रोफेशन में हो तो, तो चीजें यूटिलाइज हो जाएंगी, अगर वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट किसी भी तरीके से केतु के प्रोफेशन में नहीं है, ठीक है, तो उसका पैसा टिकेगा नहीं अगर वो बहुत हार्शली या बैडली बोलता होगा। इसलिए हमेशा अपनी बात पर बहुत ध्यान रखना चाहिए। मैं एक बात बोलूं, केतु का मतलब क्या है? कोई कुछ भी बोल रहा है आप नेग्लेक्ट कर दो। केतु का काम नेग्लेक्ट करना है, चुप हो जाना है, मौन में रहना है। जितना आप मौन में रहेंगे उतना आपका केतु अच्छे रिजल्ट देगा। मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ, Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु गहरी बात बोलो, बहुत सोच के पहले तोलो फिर बोलो। ये सब जितनी भी बातें करी गई हैं सब केतु सेकंड के लिए करी गई हैं, पहले तोलो फिर बोलो। ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आपो शीतल होए, ठीक है। कटु शब्द और ये सब चीजें, केतु आपकी कुंडली के जिस हाउस में बैठा होगा, अगर वो चीजें आपने शुद्ध नियत के साथ कर दी, अच्छी नियत के साथ कर दी या खराब नियत के साथ कर दी, वो चीजें हो जाती हैं दूसरे वाले के साथ। काली जबान का नाम सुना है आपने? अगर Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु है, मरकरी के साथ केतु है, तो आपकी जबान काली है, इसलिए बहुत सोच विचार के बोलिए, लिख लीजिए इसको। आप अच्छी इंटेंशन से बोल रहे हैं, गलत इंटेंशन से बोल रहे हैं, लेकिन आप बोल रहे हैं, हो जाएगा। और अगर हो गया, अच्छा हो गया तो तो अच्छा है, अगर कहीं खराब हो गया तो पूरी जिंदगी ये होता है कि आप ही ने तो ऐसी बात बोली थी तभी तो मेरे साथ ये हुआ है। तो अच्छे के लिए भी ठीक नहीं है, खराब के लिए भी ठीक नहीं है। तो हमेशा एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि अगर Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु है तो बहुत ही सोच समझ के व्यक्ति को बोलना है, और अगर वो अपनी जिह्वा पर नियंत्रण नहीं कर पाएगा, एक टाइम ऐसा आएगा कि उसको फाइनेंशियल क्राइसिस से भी गुजरना पड़ेगा। इस बात की भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम। देखिए आपकी नेक्स्ट क्लास जो है मैं फ्राइडे को करने का सोच रहा हूँ, शुक्रवार को, और फिर एक नेक्स्ट क्लास आपकी वेडनेसडे को होगी जो कि तीस तारीख को होगी, है ना।
और तीस तारीख के बाद की जो आपकी क्लासेस होंगी वो ढाई से तीन घंटे की होंगी क्लासेस, क्योंकि कोर्स बचा है अभी, ठीक है। और मैं चाहता हूँ कि कुछ आवर्स बढ़ा दिए जाएं क्लासेस, ताकि बढ़ाने की नौबत उस टाइम पे ना आए, ठीक है। तो आपके लिए भी बेनिफिट रहेगा, हमारे, क्योंकि क्लास बहुत लंबा चलती है, खिंचती है तो भी दिक्कत होती है, है ना। तो हम कोशिश ये कर रहे हैं कि आधे घंटे से चालीस पैंतालीस मिनट, आधे से एक घंटे के आसपास हम ड्यूरेशन कुछ बढ़ाएंगे, ठीक है। तो उसमें क्या होगा कि कुछ चीज़ें थोड़ी सी फास्टली भी हो जाएंगी और जो चीज कोई चीज़ रह नहीं पाएगी फिर आपकी, ठीक है। और क्लास को आगे ले जाने में हमारे लिए भी हेक्टिक होगा, आपके लिए भी हेक्टिक होगा, ठीक है, क्योंकि क्लास आगे जितनी जाएंगी उतना आपके लिए भी एक महीना, डेढ़ महीना, दो महीना बढ़ गया, है ना। तो वो चीज़ ना करके हम आधे घंटे से एक घंटे के आसपास आपकी क्लास बढ़ाएंगे। तो दो की जगह हो सकता है तीन घंटे की क्लास हो, ढाई घंटे की क्लास, मतलब ढाई से पौने तीन घंटे के आसपास की आपकी क्लास होगी, उसमें आपका सब कवर हो जाएगा, ठीक है। कभी दो घंटे की भी हो सकती है, कभी तीन घंटे की भी हो सकती है, ऐसे मतलब एवरेज में चीजें हो जाएंगी, ठीक है। तो आपको दो चार क्लास एक्स्ट्रा मिल जाएगी उस बहाने, ठीक, पहली बात। दूसरी बात यह है कि आपकी जो मैं बीच में नहीं रहूंगा, जैसे पांच तारीख को शायद आपका वीकेंड आएगा, तो पांच तारीख को क्लास नहीं हो पाएगी, तो उसके लिए हम आपकी क्लास को फ्राइडे को कर ले रहे हैं। तो अभी लास्ट तक कोई ऑब्जेक्शन हो किसी को बोलिएगा, प्लीज मैनेज कर लीजिएगा और रिकॉर्डिंग ले लीजिएगा अगर कोई किसी की अवेलेबिलिटी ना रहे, क्योंकि धनतेरस भी शायद रहेगा तीस को, या छोटी दिवाली रहेगी। तो अगर आप सब वो करोगे तो तो ठीक है, नहीं तो त्योहार का टाइम है, आगे एक्सटेंड कर देंगे क्लास, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको लगता है कि हो जानी चाहिए तो हो जाएगी, अगर आपको लगता है नहीं सर त्योहार का टाइम चल रहा है, कुछ ना कुछ चीजें रहेंगी, तो हम इसको पोस्टपोन भी कर सकते हैं, कोई इतना कंपलसरी नहीं है, ठीक है। वो लास्ट में भी बात कर लेंगे। जब भी Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु होगा तो थर्ड हाउस से ट्वेल्थ में भी है, और ट्वेल्थ हाउस होता है लॉस का, थर्ड हाउस होता है आपके भाई का। हमेशा एक बात का ध्यान रखना, केतु हमेशा एक बात को बोलता है, कुछ भी करने से पहले इन्वेस्टिगेट करिए, कुछ भी करने से पहले जांच पड़ताल करिए, कुछ भी बोलने से पहले एक बार सोच लीजिए। क्योंकि केतु के पास दिमाग तो है नहीं, हाथ पैर ही है, समझ आ रही है बात? गले के नीचे गले गले से इसका एरिया आता है। केतु के पास बुद्धि नहीं है, केतु के पास दिमाग नहीं है, केतु के पास हाथ पैर छाती गला बस यही सब है। इसलिए केतु जब भी कभी किसी व्यक्ति को प्रॉब्लम क्रिएट करवाएगा या कभी भी उसको नेगेटिव नेगेटिव वे में लेके जाएगा किसी भी चीज को, चाहे सैटर्न केतु का कॉम्बिनेशन हो, चाहे मरकरी केतु का कॉम्बिनेशन हो, चाहे वीनस केतु का कॉम्बिनेशन, आप बिना सोचे विचारे, बिना इन्वेस्टिगेट किए आप कुछ ऐसा डिसीजन लोगे या कुछ ऐसा बोल दोगे जिसके साइड इफेक्ट बहुत आगे तक बहुत नेगेटिव होंगे।
क्योंकि केतु जब बहुत नेगेटिव होता है किसी के चार्ट में तो शक करवाता है। जैसे मार्स केतु का कॉम्बिनेशन होता है तो अगर किसी फीमेल के चार्ट में तो अपने हस्बैंड पे बहुत जल्दी शक कर लेगी, वीनस केतु का होगा तो अपनी वाइफ पे बहुत जल्दी शक कर लेगी। कोई कुछ भी बोल रहा है कि वो एक लड़के के साथ घूम रही थी, एक आदमी के साथ घूम रही थी, वो बार बार आता है, आपको पहले इन्वेस्टिगेट करना है और आपकी अपनी बुद्धि चलेगी नहीं, आपका अपना दिमाग काम करेगा नहीं, आपको खुद से नहीं करना है, क्योंकि you have a no brain. Ketu के पास दिमाग नहीं, राहु के पास दिमाग ही दिमाग है, हाथ पैर नहीं है। इसलिए राहु के केस में बोला जाता है भाई सोचो करो नहीं, कराओ। राहु के केस में क्या होता है भाई, you are a good planner not executor. Executor भी अच्छे हो लेकिन खुद नहीं करने करना है आपको, आपको प्लान करना है, करने वाले लोग इकट्ठे करो, ये होता है राहु। केतु क्या होता है, सोचने वाला आदमी रखो अपने साथ, मतलब पॉजिटिव थॉट वाला आदमी रखिए जो आपके बिहेव, बिहेव मतलब बिहाफ पे काम कर ले। आपके पास कुछ ऐसे अच्छे लोग होने चाहिए कि जब भी आप परेशानी में आए, परे, विपदा में आए, तकलीफ में आए, या कोई ऐसा कोई बड़ा डिसीजन लेने जाना चाहें, ठीक है, जिसमें कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, तो आपके पास एक दिमागदार आदमी होना चाहिए आपकी लाइफ में। अगर ऐसा नहीं हो पाएगा तो केतु हमेशा डिस्टर्ब करेगा। इसलिए बोला जाता है कि जब भी केतु Jupiter से नेक्स्ट हाउस में होगा तो आपके भाई के द्वारा कुछ फाइनेंशियल लॉस होगा। किस वजह से होगा? बिना सोचे विचारे वो कहीं इन्वेस्ट कर देगा, बिना इन्वेस्टिगेट किए, बिना पड़ताल किए, बिना जानकारी इकट्ठे किए कर देगा। इसलिए केतु हमें ना हमेशा इन्वेस्टिगेशन पर बिलीव करने वाला है, उसके पास अपनी बुद्धि नहीं है, उसके पास केवल अपना शरीर है, मतलब एक्शंस पे ज्यादा बिलीव है केतु का, ना कि विचार करने। तो बिना सोचे विचारे काम कर देते। केतु वाला व्यक्ति देखना है आपको, वो अपने दिमाग से काम नहीं ले पाएगा। तो बोला जाएगा कि भाई जो होगा वो या तो किसी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में इन्वॉल्व होगा, या तो उसके द्वारा बहुत कुछ लॉस होगा, फाइनेंशियल क्राइसिस आएगा। क्यों आएगा? वो बिना सोचे विचारे कहीं इन्वेस्ट कर देगा, किसी को दे देगा, जिसकी वजह से लाइफ में हमेशा या तो ऐसे लोगों को पैसे में इंटरेस्ट नहीं होता है, धर्म के लिए काम करना चाहते हैं, ठीक है, और या तो उनको पैसे की कदर नहीं होती है, दोनों बात। अब चूंकि केतु से, केतु जो है वो थर्ड से ट्वेल्थ में है, इसलिए पेट एनिमल से भी खतरा रहता है। आपने एक कहानी सुनी होगी कि किसी ने सांप पाला, अजगर पाला, और अजगर ने कुछ दिन के लिए खाना छोड़ दिया, तो डॉक्टर के पास गया तो बोला जब अजगर आपके पेट की ना, आपके आपके साथ सो रहा था तो आपके पूरे शरीर की ना, नाप ले लिया है कि कितने दिन में आपको पचा पाएगा, इसको जल्दी यहाँ से हटा दो नहीं तो आप ही को खा जाएगा। तो आपके जो पेट एनिमल्स हैं या भाई के जो पेट एनिमल्स हैं, जो कि केतु जो है वो थर्ड से ट्वेल्थ में, इसलिए उनको उनसे भी कुछ लॉस होता है, तकलीफ होती है, इसलिए पेट एनिमल से थोड़ा बच के, जैसे गाय वाय भी आपको लात मार देगी, भैंस मार देगी, तो ऐसे पेट एनिमल से भी आपको खतरा रहता है हमेशा। अगर Jupiter से ट्वेल्थ में मतलब केतु आ रहा है तो नेटिव को होगा, और सेकंड में है तो छोटे भाई को होगा। समझ आ रही बात?
ठीक है, आगे लिखिए इसी में। देखो केतु क्या है, हमेशा नेगेशन में लेके जाता है, नेग्लेक्शन में लेके जाता है। तो फोर्थ से आप देखोगे तो इलेवेंथ में केतु है। मैक्सिमम केसेस में देखने को मिलेगा माँ की या तो कोई फ्रेंड्स होंगी नहीं, होंगी तो केतु टाइप होंगी, बिना सोचे विचारे काम करने वाली भी हो सकती हैं नेगेटिव में, पॉजिटिव में बहुत रिलीजियस फीमेल्स हो सकती हैं, बहुत उच्च श्रेणी की फीमेल्स हो सकती हैं, या बहुत लड़ाई झगड़ा करने वाली कलही टाइप की हो सकती हैं। दोनों बातें यहाँ पे मैक्सिमम केसेस में होती भी नहीं है। तो दो बातें होती हैं, जब भी केतु आपकी कुंडली में ग्यारहवें भाव में बैठेगा Jupiter से, या सेकेंड हाउस में बैठा है तो माँ के ग्यारहवें भाव में आए, तो या तो आपकी हम उम्र मित्र नहीं होंगे, छोटे या बड़े होंगे, या तो स्पिरिचुअल मित्र होंगे, ठीक है, जिससे भी इलेवेंथ में काउंट करोगे उनके वैसा होगा। इतना समझ आ रहा है थोड़ा बहुत? ठीक है, आगे लिखिए इसी में। जब केतु Jupiter से नेक्स्ट हाउस में है तो फिफ्थ से टेंथ में भी है, फिफ्थ हाउस से टेंथ हाउस में भी है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि बच्चा आपका जो होगा, संतान जो आपकी होगी, उसका करियर जो है या तो केतु से रिलेटेड हो सकता है, या तो करियर में इंटरेस्ट ना हो, ये भी हो सकता है। बिजनेस अगर करेगा तो स्टार्टिंग में बहुत लॉस होगा, इस बात की भी बहुत बड़ी संभावना है। तो कुछ ना कुछ सफर करता है वो अपने प्रोफेशन को लेके, और अगर सब कुछ सही चलेगा तो खुश नहीं रहेगा, अगर सब कुछ ठीक चल रहा है तो खुशी नहीं रहेगी। विदाउट हैप्पीनेस, मतलब डोमेस्टिक लाइफ अच्छी नहीं होती है। अब अगर Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु है, जैसा कि मैंने राहु के केस में बताया था, तो सेवन से एट में भी केतु है, ठीक है। अगर आपका स्पाउस आपसे ये बात कह रहा है कि मैं सुसाइड कर लूंगा या जहर खा लूंगा, एक बात ध्यान रखना, जिस भी हाउस से एट्थ में केतु पड़ेगा, Jupiter से एट्थ में हो, अब जैसे यहाँ पे है तो सेवन से एट्थ में, Jupiter से नेक्स्ट हाउस में, तो जिस भी हाउस से केतु एट्थ में पड़ेगा वो व्यक्ति, अगर बहुत लोग होते हैं ना हमारी लाइफ में, बोल रहे हैं हम सुसाइड कर लेंगे, और हम लोग कहते हैं अरे जा भाई कर ले, प्रेमी प्रेमी कहते हैं, मान लो फिफ्थ से एट्थ में है, कोई आपसे प्यार व्यार करने लगा है, वो कह रहा मैं तो जान दे दूंगा, तो आपने कहा अरे ऐसे तो बहुत सारे होते हैं, कोई जान वान नहीं देता, लेकिन वो दे देगा। तो यहाँ पे इस बात की संभावना है कि अगर Jupiter सेकंड हाउस में, मतलब सेवन से एट्थ हाउस में केतु है, Jupiter से नेक्स्ट हाउस में अगर केतु है तो सेवंथ हाउस से एट्थ में भी केतु है। अगर आपका स्पाउस इस तरीके की कोई बात करता है तो आपको हमेशा उस पर ध्यान देना है। जैसे मैंने बोला था, आपको या तो ध्यान नहीं देना है या तो बहुत ध्यान देना है। नहीं किस मामले में देना है? नेगेटिव चीज, पॉजिटिव चीजों के मामले में ध्यान नहीं देना है मैक्सिमम केसेस में। लेकिन अगर कुछ ऐसी नेगेटिव बात सामने आ गई तो फिर आपको बहुत ही मतलब उस पर बहुत काम करना है, ये आप ध्यान रखिए, आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते।
मान लो फिफ्थ से एट्थ में आपका बच्चा कह रहा है मैं जा रहा हूँ छत से कूद जाऊंगा, आप सोच रहे हो अरे ठीक है जा कूद ले, वो कूद जाएगा, बहुत बड़ी संभावना है। ठीक है, तो हमेशा एक बात का ध्यान रखिए, केतु आपकी कुंडली के जिस हाउस से एट्थ हाउस में पहुंचेगा वो व्यक्ति को बहुत ज्यादा ध्यान, उसको कभी भी, वो अगर कभी सुसाइड की बात कर रहा है, नेगेटिव चीजों की बात कर रहा है, और उसको कभी नेग्लेक्ट नहीं करना है, वो कर देगा। और बाकी सबको नेग्लेक्ट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। आगे लिखिए, एक बात बोलने को मिलती है, जब भी Jupiter नेक्स्ट हाउस में, Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु होता है तो या तो स्पाउस की लाइफ बहुत कम होती है या तो मैरिटल लाइफ में सफर करना पड़ता है। दोनों ही चीजों में ठीक है। संन्यास वन्यास भी आपका लेने का मन हो सकता है, मैरिड लाइफ का इंटरेस्ट खत्म हो जाता है या कम हो जाता है आगे चल के। बताएं, जो बहुत ही केतु ओरिएंटेड लोग हैं उनको किसी की शरण में रहना चाहिए, जो आपके लिए आपके बिहाफ पे डिसीजंस लें, या आप, आप किसी के हिसाब से चलो, ऐसा कोई आपके साथ होना चाहिए, नहीं तो आपकी पूरी लाइफ स्पॉइल हो सकती है। आगे लिखिए इसी में, फादर से आप देखोगे तो फादर का नाइन्थ हाउस से सिक्स हाउस में केतु जाएगा, तो पिता जो है वो हायर एजुकेशन, हायर स्टडीज में या तो उनकी बहुत रुचि होती है या मैक्सिमम केसेस में रुचि नहीं होती है। चूंकि इलेवन से फोर्थ हाउस में केतु है, इसे जो आपके मित्र होंगे वो काफी स्पिरिचुअल हो सकते हैं, स्पिरिचुअलिटी पसंद हो, घर में कुछ ऐसा आध्यात्मिक इस टाइप का कुछ माहौल होता हो, इस बात की भी बहुत बड़ी संभावना। ठीक है, तो Jupiter से नेक्स्ट हाउस में अगर केतु है तो आप इस तरीके से, तो मेन फोकसिंग शब्द क्या है, Jupiter से जिस हाउस में केतु है उस व्यक्ति को कभी भी नेग्लेक्ट नहीं करना है, इग्नोर नहीं करना है। एट्थ में अगर जिस भी हाउस से पढ़ रहा है उस व्यक्ति, वो व्यक्ति अगर सुसाइड के लिए बोल रहा है, जीने मरने के लिए बोल रहा है, तो उसको नेग्लेक्ट नहीं। एक मैंने एक बात बताई थी, केतु के पीछे जो प्लैनेट्स होते हैं उनको इग्नोर नहीं किया जाता है। मैंने बताया था बहुत ही इनिशियल क्लास में आपको कि Jupiter केतु के पीछे अगर मून है, केतु के पीछे अगर मार्स है, तो इन चीजों को इग्नोर नहीं करना। ठीक है, ऐसे ही केतु Jupiter से जिस हाउस में बैठा है उसको भी इग्नोर नहीं करना। ठीक है, और शक नहीं करना है। अगर है तो किसी समझदार व्यक्ति के साथ बैठ के इन्वेस्टिगेट करिए और चीजें करिए। जब आपको पूरी तरीके से जब तक कंफर्मेशन ना हो जाए तब तक कोई भी चीज मत करिए, या तो कह दीजिए रिटर्न में लिख के दो, केतु रिटर्न भी है, लिखा पड़ी, किसी को पैसा देना है लिखा पड़ी। Jupiter से केतु जिस भी हाउस में होगा वो चीज आपको लिखा पढ़ी के थ्रू ही करनी। जैसे मैक्सिमम केसेस में देखने को मिलता है Jupiter से फिफ्थ में केतु हो तो बच्चे नहीं होते हैं, ऐसा बोला जाए। हो सकता है ना हो किसी के तो बात अलग है, और मैक्सिमम केसेस में हो सकता है ना भी हो, क्योंकि केतु नियत और प्रकृति पर निर्भर करता है, है ना, और प्रकृति ने हो सकता है आपके भाग्य में। तो आपने अपने किसी ऐसे ही किसी बच्चे को अडॉप्ट कर लिया और उसकी प्रॉपर लिखा पढ़ी नहीं कराई। अब मैंने ऐसे बहुत सारे केसेस देखे कि बच्चा जब बड़ा हुआ तो और माता पिता का भी प्रेम जागृत हो गया और थोड़ा बहुत इधर उधर कुछ चीजें हुई तो बच्चा कह रहा हम यहाँ आपके साथ रहेंगे नहीं, हम वहां रहेंगे, हमारे जो असली माता पिता हैं।
आपकी इतनी मेहनत तपस्या सब व्यर्थ हो गई, ठीक है। फिर आपको दूसरा बच्चा गोद लेना पड़ा तेरह चौदह साल उसको पालने के बाद। तो जो भी चीज करिए लिखा पढ़ी में करिए। केतु अगर आपकी कुंडली के जिस भी हाउस में बैठा है उस पर्टिकुलर चीज के लिए, सेकंड में बैठा है किसी उसे लेना देना है तो भी लिखा पढ़ी में कर लो, चेक दे रहा हो, चीजें कर रहा हो, जो भी है लिखा पढ़ी में। सिक्स में है, सर्वेंट्स जो भी आपके पास आ रहे हैं उनसे लिखा पढ़ी कर लीजिए, विश्वास किसी पे नहीं करना है, नहीं तो काट के जाएंगे वो, ठीक है। केतु काटेगा भी, ठीक है, तो इसलिए केतु जो है इस तरीके से देखना। थर्ड हाउस में अगर केतु होगा तो क्या क्या चीजें हो सकती हैं, तो तैंतीस साल की उम्र के आसपास आपकी पूरी लाइफ बदल सकती है। केतु अगर Jupiter से थर्ड हाउस में थर्टी थ्री इयर्स की एज में, थर्टी थ्री इयर्स की एज में आपकी पूरी लाइफ बदल जाएगी। तो अगर कोई व्यक्ति अपने लाइफ में बहुत सताया हुआ दिख रहा है, स्ट्रगल बहुत ज्यादा दिख रहा है, परेशानी बहुत दिख रही है, तकलीफ बहुत दिख रही है, जिंदगी से हारा हुआ दिख रहा है, थका हुआ दिख रहा है, उससे बोलो भाई तैंतीस साल की उम्र तक एक बार वेट कर लो, तैंतीस साल की उम्र के बाद बहुत कुछ बदल सकता है, बहुत बड़ी संभावना। अच्छा है तो खराब भी हो सकता है, खराब है तो अच्छा हो सकता है, अच्छा है तो बहुत अच्छा हो सकता है, खराब है तो बहुत भी खराब हो सकता है, ठीक है, लेकिन बदलेगा जीवन। और मैक्सिमम उल्टा होता है, अच्छा है तो खराब हो सकता है, खराब है तो अच्छा हो सकता है, दोनों बात। और Jupiter से थर्ड में केतु अगर होगा किसी के चार्ट में, तो ऐसे व्यक्ति को प्रोफेशन की वजह से कुछ लॉसेस भी होते हैं, प्रोफेशन की वजह से, ठीक है, या चेंज बहुत ज्यादा करना पड़ता है। और मैक्सिमम केसेस में देखने को मिला है कि फैमिली लाइफ में और प्रोफेशनल लाइफ में एडजस्टमेंट बहुत अच्छे से नहीं हो पाता। जब भी Jupiter से केतु थर्ड हाउस में होगा तो व्यक्ति तेरह साल की उम्र के आसपास बहुत सारे फंक्शंस अटेंड करता है अपने रिलेशन में। तीसरा हाउस हमारे रिलेटिव्स का भी होता है, तो केतु जब वहां पे है तो अप्रॉक्स थर्टीन ईयर्स की एज में किसी के घर में जाके काफी फंक्शंस अटेंड भी कर सकता है, ठीक है। ये प्रेडिक्शन के मामले में आप इन चीजों को ले सकते हो। या ये भी कह सकते हैं कि अगर Jupiter से केतु थर्ड हाउस में है तो तेरह साल की आपकी उम्र के आसपास आपके किसी रिलेटिव ने कोई मकान इत्यादि भी परचेज किया हो और आप काफी टाइम तक वहां पे रहे भी हों, इस बात की भी दोनों बात, आपके क्लोज रिलेशन में किसी ने प्रॉपर्टी वगैरह परचेज करी हो सकती है। स्पिरिचुअल प्लेसेस पे आपकी ट्रेवलिंग हो सकती है, आपकी यात्राएं हो सकती हैं अगर केतु थर्ड हाउस में प्लेस्ड है तो, ठीक है। तो थोड़ा सा क्या होगा कि अगर Jupiter से थर्ड में केतु है, देखो केतु के पास ही डोमिनेटिव नेचर भी है, तो छोटे भाई के अंदर थोड़ा सा डोमिनेटिव पर्सनालिटी हो सकती है, क्रिटिसाइज करने वाली पर्सनालिटी हो सकती है। जहां पे भी Jupiter के साथ केतु है तो नेटिव के साथ हो सकता है, सेकंड में है तो फैमिली ऐसा कर सकती है, थर्ड में है तो भाई कर सकता है, फोर्थ में है तो माता वैसा कर सकती है, सिक्स में है तो सर्वेंट वैसा कर सकता है, कि आपको डोमिनेट करे, नीचा दिखाए कभी कभी। तो ये सब चीजें देखने को मिलती हैं। लेकिन हाँ, अगर स्पिरिचुअल फ्रेंड्स हुए, धार्मिक मित्र हुए, तो आपके लिए बहुत सौभाग्य, मतलब सौभाग्य की बात है। तो जो आपका छोटा भाई है थोड़ा डोमिनेटिव नेचर का हो सकता है, लेकिन उसके जो मित्र होंगे वो काफी धार्मिक हो सकते हैं।
आगे लिखिए इसी में, नेटिव के लिए लिखिए, नेटिव के भाई के लिए लिखिए कि उसकी भी मैरिटल लाइफ जो है वो अच्छी नहीं होती है, इवन Jupiter से थर्ड में केतु है तब भी। तीसरे भाव में अगर केतु आ रहा है तो फोर्थ से ट्वेल्थ में भी केतु है। माँ जो होती है वो थोड़ी सी डोमिनेटिव, डोमिनेटिंग नेचर की होती हैं, उनका उनके हस्बैंड के साथ नहीं बनता। और आपके माता पिता में डिफरेंस ओपिनियंस होने की बहुत बड़ी संभावना है अगर आपकी कुंडली में Jupiter से थर्ड हाउस में केतु है। फिफ्थ से आप अगर देखोगे तो फिफ्थ से इलेवेंथ में है, तो ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन होता है बच्चों के लिए। उनके जो मित्र होंगे काफी एजुकेटेड होंगे, एजुकेशन बहुत अच्छा हो सकता है आपके, मतलब ये कहा जा सकता है कि मार्क्स अच्छे आते हो, संगति अच्छी हो सकती है आपके बच्चों की। अब क्या हुआ है, देखो मैंने एक बात हमेशा आपको बोली है, जब भी राहु नाइन्थ हाउस में आएगा, पिछली क्लास में मैंने बोला था, तो व्यक्ति दंभ या आडंबर बहुत करता, दिखावा ज्यादा होगा, रियलिटी कम होगी, ठीक है। लेकिन जब केतु आएगा नाइन्थ में तो दिखावा कम होगा और स्पिरिचुअलिटी बहुत होगी। बहुत बड़े धर्म का योग बन जाता है जब भी Jupiter से नाइन्थ में केतु होता है। अब Jupiter से थर्ड में केतु है तो किस हाउस से नाइन्थ में केतु है? सेवन से नाइन्थ में केतु। तो कौन धार्मिक होगा बहुत ज्यादा? वाइफ होगी, हस्बैंड होगा, स्पाउस। आपका जो स्पाउस होगा वो काफी रिलीजियस होगा, स्पिरिचुअल होगा, और उस चीज की उसको बहुत अच्छी नॉलेज भी हो सकती है। और इन चीजों के चलते, इन नॉलेज के चलते उसकी बहुत सारी यात्राएं भी हो सकती हैं, ट्रैवलिंग भी हो सकती है। नाइन्थ से किस हाउस में है? नाइन्थ से सेवंथ हाउस में केतु है। अगर आपके पिता की लाइफ में बहुत कष्ट है, बहुत संघर्ष है, बहुत तकलीफ है, हमेशा एक बात ध्यान रखना, जिस भी हाउस से सेवंथ में केतु पड़ेगा, जिस भी हाउस से Jupiter के साथ राहु बैठा है तो आपसे सेवंथ में पड़ जाएगा, थर्ड से सेवंथ में पड़ जाए, ठीक है। जिस भी हाउस से सेवंथ में केतु पड़ेगा और वो पर्टिकुलर चीजें अगर डिस्टर्ब चल रही हैं, जैसे नाइन्थ से सेवंथ में पड़ा तो पिता के लिए बात आ गई। अगर पिताजी की लाइफ में कुछ भी ऊपर नीचे चल रहा है और इस लेवल का चल रहा है कि पिताजी चाहे जितना प्रयास कर ले रहे हैं उनसे चीजें बैलेंस नहीं हो पा रही हैं, तो आप पिताजी से क्वेश्चन पूछो कि आपको किसी ने श्राप तो नहीं दिया। इस बात की बहुत बड़ी संभावना है कि उनको कोई कर्स मिला हो, कोई श्राप मिला हो, या किसी इविल, इविल आई का इम्पैक्ट हो, जिसकी वजह से उनकी जो पूरी की पूरी लाइफ है वो हेल हो रही। यहां तक की बात है कि अगर कोई व्यक्ति आपकी वजह से मर गया या मर रहा है, डेड पीपल कि लगभग लगभग मरने की कगार पे है और उसके पीछे आपकी कोई जिम्मेदारी, आपकी वजह से ऐसा कुछ हुआ जिसकी वजह से वो उसकी डेथ हो गई, तो आप ये समझ लीजिए आप कभी उससे निकल नहीं पाए। तो आपकी वजह से किसी का जान का खतरा नहीं होना चाहिए, कोई व्यक्ति ऐसी सिचुएशन पर नहीं होना चाहिए कि वो केवल सुसाइड तक की टेंडेंसी में चला जाए। अगर आपकी कुंडली में Jupiter से सेवंथ में केतु है या सेवंथ में केतु जिस भी हाउस से पड़ेगा, आप देख लें Jupiter से ही काउंट होगा, Jupiter से कहाँ बैठा है और किस हाउस से सेवंथ में बैठा है।
ठीक है, मतलब लंका लगाएगा। Jupiter से फोर्थ में अगर केतु है तो चौथा भाव किन चीजों का होता है? आपके घर का होता है, आपके एटमॉस्फेयर का होता है, डोमेस्टिक एटमॉस्फेयर का होता है। Jupiter से जब फोर्थ में केतु आएगा तो ये बात कही जा सकती है कि आपका जो घर होगा वो डेड एंड पे होगा या लास्ट गली में होगा, आखिरी गली में होगा। तो चीजें थोड़ा सा रवि जी Jupiter थोड़ा मैनेज कर देता है चीजों को, ठीक है। अगर Jupiter का कोई एस्पेक्ट पड़ जाएगा तो चीजें उस लेवल पे वर्स नहीं हो सकती। Jupiter से फोर्थ में अगर केतु आ रहा है तो आपकी जो फैमिली है, एंटायर फैमिली बहुत स्पिरिचुअल हो सकती है। घर में आध्यात्मिक माहौल भी होना संभव है और घर में बहुत सारी स्पिरिचुअल सेरेमनीज भी होती रहती हैं Jupiter से फोर्थ में अगर केतु होता। लेकिन बहुत ज्यादा ऐसी सेरेमनीज होने के बाद भी, रिलीजियस माहौल होने के बाद भी घर में तब भी टेंशन बनी रहती है, अनहैप्पी लाइफ रहती है। फिर भी फोर्थ हाउस, चूंकि देखो एक बात समझ लो, अगर Jupiter से फोर्थ हाउस में केतु है तो आपके किसी रिलेटिव की डेथ आपकी आठ साल की उम्र के आसपास हो सकती है। जब आप आठ साल की उम्र के आसपास रहे होंगे तो किसी रिलेटिव की डेथ उस टाइम पे हुई होगी जिनसे आप हो सकता है क्लोज भी हो काफी, ठीक है। और चूंकि फोर्थ हाउस मैक्सिमम केसेस में एजुकेशन का भी माना गया है, इसलिए जब Jupiter से फोर्थ में केतु होता है तो ये बात भी कही जा सकती है कि आप कोई ना कोई स्पिरिचुअल स्टडी कर सकते हैं। बयालीस साल की उम्र में कोई प्रैक्टिस कर सकते हैं, कोई स्पिरिचुअल स्टडीज की तरफ भी जा सकते हैं। मतलब आप आध्यात्मिक विषयों के अच्छे जानकार हो सकते हैं बयालीस साल की उम्र के आसपास या छियालीस साल की उम्र के, बयालीस से छियालीस साल के बीच में आपकी आध्यात्मिक लर्निंग स्टार्ट हो सकती है। और बीएनएन क्या कहती है? करना चाहिए। BNN is a guiding tool, ना कि प्रेडिक्टिव टूल। तो बयालीस से छियालीस साल की उम्र के आसपास आपको स्पिरिचुअल एजुकेशन की तरफ थोड़ा बहुत बढ़ना चाहिए। तो मैरिटल लाइफ जो है वो ठीक नहीं रहती है Jupiter से फोर्थ में अगर केतु होगा तो डिवोर्स होने के भी बहुत बड़े चांसेस, ठीक है। अब क्या हो रहा है, थर्ड से सेकंड में केतु बैठा है, तो चाहे किसी के चार्ट में Jupiter से ट्वेल्थ में केतु हो या Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु हो, फाइनेंशियल क्राइसिस आने की बहुत बड़ी संभावना रहती है। अब फोर्थ में गया है तो किसके लिए बात आ गई? छोटे भाई के लिए। तो चाहे Jupiter थर्ड से सेकंड में केतु बैठा है तो भी फाइनेंशियल क्राइसिस आएंगे, सेकंड से ट्वेल्थ में अगर, थर्ड से ट्वेल्थ में अगर होता तो भी फाइनेंशियल क्राइसिस आते, किसके लिए? छोटे भाई बहन के लिए, दोनों चीज, ठीक है। आगे लिखिए इसी में। और या तो प्रोफेशनल लाइफ में कोई प्रॉब्लम आती है। फोर्थ हाउस में केतु बैठा है, केतु जिस भी हाउस में बैठेगा उस चीज को या उस पर्सन को टेंशन रहेगी, उस चीज को लेकर टेंशन रहेगी, प्रॉपर्टी को लेकर टेंशन हो सकती है, माँ आपकी टेंशन में रहें इस बात की भी बहुत बड़ी संभावना। प्लेस, पर्सन और थिंग।
गाड़ी घोड़ा ये वो थिंग्स में जो चीजें आएंगी, ठीक है, तो उनको टेंशन बहुत ज्यादा रहेगी, बट स्पिरिचुअल नेचर भी हो सकता है। डोमेस्टिक प्रॉब्लम की वजह से आध्यात्मिक जीवन बढ़ जाए, इस बात की बहुत बड़ी संभावना। किसका? माँ का। बच्चे जो हैं उनके बहुत जल्दी शत्रु बन जाते हैं, दुश्मन बन जाते हैं, ठीक है। स्पाउस के केस में आप देखोगे तो Jupiter से फोर्थ में केतु है, तो स्पाउस के स्पाउस से अगर आप देखोगे सेवन से टेंथ में आ गया, तो उनका अगर कोई मतलब प्रोफेशनल लाइफ है तो उसमें बहुत जल्दी जल्दी सडन चेंजेस होते हैं, फ्रिक्वेंटली चेंजेस होते हैं, जिसकी वजह से वो बहुत परेशान रहते हैं लाइफ। नाइन से जब आप देखोगे तो नाइन से एट्थ हाउस में आ रहा है, तो फादर जो होंगे, पिताजी होंगे बहुत अच्छे आदमी, लेकिन उनके हाथ में कुछ नहीं होगा। मित्र बहुत सोच विचार के बनाइए अगर Jupiter से फोर्थ में केतु है, क्योंकि नेटिव के जो मित्र होंगे वो बहुत अच्छे नहीं होंगे, उनकी वजह से कोई ना कोई दिक्कत, परेशानी या कोई ना कोई ट्रबल आपको आपकी लाइफ में फेस करना होगा, क्योंकि अलेवन से सिक्स्थ में केतु है, ठीक है। तो पता चला उनकी वजह से आप पर भी कोई केस लग गया, कोई दिक्कत आ गई, आपका कोई शत्रु बन गया। इसलिए मित्रों के जो कलेश होते हैं उनसे दूर रहिए। कोई कुछ कह रहा है वहां चलना है, ये करना वो करना, भाई तुम कर लो, हम ना कर पाएंगे जाके, ठीक है। Jupiter से अगर फिफ्थ में केतु होगा तो ये भी आपको बहुत टेंशन देता है, क्योंकि फिफ्थ हाउस खुशहाली का घर माना गया है और केतु वहां पे जाके टेंशन देता है। या तो मंत्र जाप के लिए, मंत्र सिद्धि के लिए one of the best combination, religious activity के लिए one of the best combination है, हीलर के लिए one of the best combination है। लेकिन अगर व्यक्ति ऑकल्ट में या स्पिरिचुअल के किसी भी तरीके से प्रोफेशन में नहीं है, या लर्निंग में नहीं है, या प्रैक्टिस में नहीं है, तो ये one of the worst combination, ठीक है। तो काफी टेंशन होती है, माइग्रेन इश्यूज हो सकते हैं और चेहरे से टेंशन दिखती है, आपके एक्सप्रेशंस कभी-कभी टेंशन वाले होते हैं। तो पांच साल की उम्र के आसपास रिलेटिव में, रिलेशन में कोई गलत, मतलब कोई बड़ी प्रॉब्लम होती है, मेजर प्रॉब्लम्स होती हैं जो मेमोरेबल हैं, आपको याद रहेंगी। पांच साल की उम्र के आसपास कुछ पड़ोस में या घर में या पड़ोसियों में या रिश्तेदारी में कुछ ऐसा हुआ है जो मेमोरेबल है, याद होगा, और ऐसा कुछ हुआ होगा। मैंने आपको एक बात बोली थी, Jupiter से फिफ्थ में केतु आएगा तो मैक्सिमम केसेस में देखने को मिलता है। देखो एक बात बताएं, केतु आपकी कुंडली के जिस हाउस में बैठा वो नियति और नियति तय करती है उस चीज को, आप तय नहीं करते। तो आपके लाख प्रयास करने के बाद भी हो सकता है संतान की प्राप्ति आपको ना, फिफ्थ हाउस संतान का है, तो बच्चा मिलने में प्रॉब्लम होती है। मैं ये नहीं कह रहा बच्चा नहीं होगा, प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो Jupiter अगर Jupiter से फिफ्थ में केतु है तो थर्ड से थर्ड में भी केतु है, तो छोटा भाई जो है वो स्पिरिचुअल जर्नी, स्पिरिचुअल ट्रेवल बहुत करने वाला हो, काफी, ठीक है। माँ बहुत पैसा खर्चा करती है, चाहे Jupiter से देखो पैसे की कद्र दो प्लेनेट नहीं करवाते, एक राहु और एक केतु। तो राहु के केस में, राहु के केस में पैसा, पैसे की वैल्यू नहीं होती है, ठीक है, पैसा होता है, पैसे की कदर नहीं होती। और केतु के केस में पैसा चाहिए नहीं होता, ठीक है। तो अगर फोर्थ से सेकंड में है तो हो सकता है माता जी के पास आपने कुछ पैसा दिया, माँ ने उठा के किसी और को दे दिया कि अरे हमारे पास क्या होगा, इसके काम आ जाएगा, और इस तरीके से फाइनेंशियल बहुत लॉसेस होते हैं, ठीक है। तो माँ बहुत ज्यादा पैसे खर्चा कर देती है, ठीक है। तो इस तरीके की चीजें देखने को मिलती है। हंड्रेड परसेंट ट्रू, अच्छा ठीक है, thank you. Jupiter से फिफ्थ में अगर केतु होगा तो एक बात की और बहुत बड़ी संभावना है, वो लिखिए पहले। तो कभी-कभी क्या होता है कि माँ की जो लाइफ है, जो उनकी अपनी डोमेस्टिक लाइफ है, जो उनकी अपनी मैरिटल लाइफ है, उसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है, या उनको अपने सांसारिक जीवन में बहुत कम इंटरेस्ट होता है माँ को, क्योंकि फोर्थ से सेकंड हाउस है ना, इसलिए। फिफ्थ हाउस हैबिट्स का है और फिफ्थ हाउस नाइन्थ से नाइन्थ हाउस भी है, है कि नहीं है? तो जब भी Jupiter से केतु फिफ्थ में होगा किसी के चार्ट में, तो पिता के गुण बहुत ज्यादा उस व्यक्ति में होते हैं। बच्चा होने में तकलीफ होगी, लेकिन बच्चे की मैरिटल लाइफ बहुत अच्छी होगी अगर Jupiter से फिफ्थ में केतु है। और आपके बच्चे को जो स्पाउस मिलेगा, मतलब आपकी बहू या दामाद जो भी मिलेगा, वो काफी समझदार मिलेगा, स्पिरिचुअल मिल सकता है और एकांत प्रेमी मिलेगा। इस बात की बहुत बड़ी संभावना। जब भी Jupiter से फिफ्थ में केतु होगा तो पिताजी को हमेशा इलेक्ट्रिसिटी से और केमिकल से बच के रहना है। अगर किसी के पिताजी नहीं है तो कहीं ना कहीं इन चीजों से रिलेटेड उनकी डेथ भी हो सकता हुई हो, तो पिताजी की शॉर्ट लाइफ भी बोली जाती है। और अगर कुछ उनको दो चीजों से बच के रहना, इलेक्ट्रिसिटी से और केमिकल से। जब भी Jupiter से फिफ्थ में केतु होता है तो नेटिव के लिए बोला जाता है कि जब आप पांच साल की उम्र के आसपास आपकी एज होगी तो पिताजी के ऊपर कोई मौत का खतरा तक आया हो सकता है और वो बाल बाल बच गए हैं या खत्म भी हो गए हैं, दोनों बातें संभावना है, कंफर्मेशन नहीं, या कुछ डिफिकल्टी, मृत्युतुल्य कष्ट या संघर्ष फेस करने पड़ सकता। Jupiter से जब फिफ्थ हाउस में केतु है तो आपके जो मित्र होंगे उनकी लाइफ में बहुत ज्यादा डलनेस हो, बहुत हैप्पीनेस नहीं होती है उनकी अपनी लाइफ। Jupiter से अगर सिक्स में केतु है तो हम, मैंने अभी सिक्स में क्या बताया था, शराब से बचना है। तो नेटिव को किसी के शराब से बचना है। कभी कभी कोई आत्मा भी पीछे लग जाती है, सर्वेंट से या एनिमल से खतरा है आपको। एक बात ध्यान रखना, Jupiter से सिक्स में जब भी केतु होगा या जिस भी हाउस से जिस हाउस में केतु होगा, अगर कोई रोग हुआ है उसका समाधान केवल ईश्वर है और कोई नहीं।
स्पिरिचुअल जो प्रेयर्स होती हैं, कभी कभी लोग सामूहिक प्रेयर करते हैं, ठीक है, वो चीजें ही आपके डिसीज को काट सकती, ठीक है। आगे लिखिए इसी में, तो थर्ड से भी फोर्थ हाउस होता है सिक्स हाउस। तो भाई ने कोई ऐसा घर बनाया हो जो डेड एंड पे हो या रोड के सबसे आखिरी गली में हो, ठीक है, या सबसे लास्ट में वो घर हो, तो इस बात की बहुत बड़ी संभावना है कि भाई ने कोई एक ऐसा घर बनाया हो जो कि इस तरीके से हो, और उसकी भी जो मैरिट मतलब डोमेस्टिक लाइफ है वो भी काफी ज्यादा प्रॉब्लमेटिक, लेकिन स्पिरिचुअल नॉलेज बहुत अच्छी होगी भाई को, उसकी वजह से चीजें बैलेंस हो जाएंगी। माँ के अंदर करेज बहुत होता है और स्पिरिचुअल ट्रैवलिंग करती हैं। क्यों बोला? क्योंकि Jupiter फोर्थ से थर्ड में बैठा हुआ है केतु, तो चिल्ड्रन फिफ्थ से सिक्स हाउस सेकंड हाउस होता है, बच्चों की मैरिटल लाइफ बहुत अच्छी ना हो इस बात की संभावना। सेवन से ट्वेल्थ हाउस में केतु है, तो आपके जो स्पाउस के मित्र होंगे वो पीठ पीछे खंजर चलाने वाले होंगे, इसलिए मित्रों से बहुत बच के रहना। जब भी Jupiter से सिक्स में केतु है, नाइन से टेंथ में केतु है, और पिताजी जो हैं वो काफी स्पिरिचुअल चीजों के जानकार होंगे, ठीक है। कोई आपकी लाइफ में एक ऐसा गुरु होगा जिसके मिलने के बाद आपकी लाइफ बदलेगी, क्योंकि नाइन से भी टेंथ, ठीक है, तो नाइन्थ हाउस गुरु का भी होता है, तो उनके आपके जीवन में आने के बाद बहुत कुछ बदल जाएगा। ऐसा भी देखने को मिलता है कि Jupiter से सिक्स में केतु हो तो आपके पिताजी अपने गुरु से मिलने के लिए बहुत सारी ट्रेवलिंग भी करते हैं, कभी कभी बहुत छोटे समय के लिए आपके मित्र बनते हैं और फिर वो छूट जाते हैं, ठीक है, इस बात की भी बहुत बड़ी संभावना। Jupiter से सेवंथ में जब केतु होगा तो एक बात का ध्यान रखना है, जिसकी कुंडली में Jupiter से सेवंथ हाउस में केतु है वो व्यक्ति बहुत ही सस्पिशियस व्यक्ति है, उस पर जल्दी विश्वास नहीं किया जा सकता, या तो वो किसी पे विश्वास करने वाला नहीं होगा, और मैरिड लाइफ भी ठीक नहीं होगी। 28 साल की उम्र के आसपास कोई बहुत बड़ी खतरे का सामना करना पड़ सकता। शादी होने की बहुत बड़ी संभावना है, कुछ लोग नहीं भी करते हैं, लेकिन अगर कोई व्यक्ति किया हुआ है तो बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस इस केस में आप नहीं कर सकते। अगर आप करेंगे तो बहुत सारी दिक्कतें होंगी। बहुत शादी को लेके आशान्वित मत रहिए, बहुत ड्रीम्स अपने मत बनाइए पहले से, तो बहुत बड़ा डिजायर बिल्ड मत करिए अगर Jupiter से सेवंथ में केतु है, और बहुत इन्वेस्टिगेट करके ही किसी से विवाह करिए। True, thank you. एक बात और है, Jupiter से जब फिफ्थ में केतु था तो मैंने बताया कि किसको तकलीफ हो सकती है, आपको। अभी सेवंथ में है तो थर्ड से फिफ्थ में है, तो भाई को बच्चे होने में दिक्कत हो सकती है, होगा तो उसकी मैरिड लाइफ बहुत अच्छी होगी। और अगर संतान हुई, नेटिव की जो चाइल्ड होगी, तो बच्चे में किसको तकलीफ होगी, छोटे भाई को। आपकी जो संतान होगी वो स्पिरिचुअल ट्रेवलिंग बहुत करेगी, क्योंकि फिफ्थ से थर्ड में। हायर एजुकेशन बहुत अच्छी होती है, एक बात ध्यान रखना, केतु लगन में हो तो आपकी, केतु मतलब Jupiter के साथ होगा तो आपकी हायर एजुकेशन पर आपको कंसंट्रेट करना चाहिए। थर्ड में होगा तो भाई की हायर एजुकेशन हो सकती है, फोर्थ में होगा तो माँ की हो सकती है, सेवंथ में है तो स्पाउस की हो सकती है। ठीक है, स्पाउस के लिए लिखिए थोड़ा सा डोमिनेटिंग और रूलर पर्सनालिटी होगी। एक बात बताएं, Jupiter से एक जिस हाउस में केतु होगा वो व्यक्ति आपसे रिलेशन मेंटेन करना नहीं जानता होगा या ना चाहता हो, आपको मेंटेन करके चलना। तो Jupiter से सेवंथ में अगर केतु है तो आपका स्पाउस आपसे रिलेशन मेंटेन करना नहीं जानता है, उसको पता नहीं है और या चाहता नहीं है, दोनों बात। अब भाई से नहीं बन रही है, थर्ड में केतु बैठा है तो वो आपसे संबंध मेंटेन करना नहीं चाहता है, नेगलेशन हो गया ना। तो क्या होता है, केतु जहां पे बैठता है वहां पे स्टबर्न नेचर ले आता है, रूलर नेचर लेके आता है, आर्गुमेंटिव नेचर लेके आता है, डोमिनेटिंग नेचर लेके आता है। इसकी वजह से पति और पत्नी के बीच में मैक्सिमम केसेस में नहीं बनती। पिताजी बहुत अच्छे आदमी होंगे लेकिन प्रोफेशन कभी भी स्टेबल नहीं रहेगा। तो उन्होंने काफी ज्यादा बिजनेस या बिजनेस के पैटर्न्स या प्रोफेशन चेंज किए होंगे अपनी लाइफ पिताजी ने। केतु अगर Jupiter से एट्थ हाउस में है तो ये अननेचुरल डेथ को रिप्रेजेंट करता है। तो आपको केमिकल और इलेक्ट्रिक से बच के रहना है हमेशा, डिप्रेशन से बच के रहना है। डिप्रेशन के बहुत बड़े चांस हैं अगर Jupiter से एट्थ में केतु है। बत्तीस साल की उम्र में व्यक्ति बहुत बड़े डेंजर का सामना करता है। अगर भाई बीमार बहुत रहता है तो उसको कोई श्राप लगा हुआ हो सकता है। अगर डेवलपमेंट नहीं हो रहा है तो भी ये बात की संभावना है भाई का। माँ को बहुत टेंशन रहती है, माइग्रेन इश्यूज होना संभव है। बच्चे जो अपने लाइफ में घर लें हो सकता है एंड ऑफ द लेन में हो। पैसा बहुत होगा, मटेरियलिस्टिक चीजें बच्चों की लाइफ में बहुत होंगी लेकिन सुख नहीं। पिताजी के मित्र बहुत कम होंगे और पैसे और प्रोफेशन के वजह से इन सब चीज़ों के वो बहुत अच्छे जानकार नहीं होगा, इनमें बहुत लॉस फेस किए होंगे। मित्रों के भी प्रोफेशनल लाइफ बहुत अच्छी नहीं मानी जाती है अगर Jupiter से एट्थ में केतु हो। नाइन्थ में अगर होगा तो ऐसा बोला जा सकता है कि Jupiter से नाइन्थ में केतु है तो जो चाइल्ड है जिसके चार्ट में कॉम्बिनेशन है वो लास्ट संतान हो अपनी फैमिली। पिताजी की जब बच-, मतलब आपकी जब चौबीस साल की एज होगी तो पिताजी को कुछ हेल्थ इश्यूज होंगे लंबे वाले, अच्छे वाले। अब ये बात यहाँ मदर के लिए लागू हो जाएगी कि मदर की लाइफ में कोई बड़ी प्रॉब्लम चल रही है तो उनको कोई श्राप या कोई इस तरीके की चीजें होना संभव है। स्पाउस बहुत सारी ट्रेवलिंग कर सकता है, धार्मिक यात्राएं कर सकता है, पिलग्रिमेज ट्रिप्स कर सकता है, ठीक है, स्पाउस के लिए और दो चार चीजें लिख लो इसी में, लेकिन छत्तीस साल के आसपास की जो एज होगी उसमें उनकी लाइफ बहुत अच्छी होगी। छत्तीस साल की उम्र के बाद उनको काफी ज्यादा संकट का सामना करना पड़ेगा प्रोफेशनल लाइफ में भी। हो सकता है नौकरी इत्यादि छोड़ भी दें। पिताजी की हैप्पी मैरिड लाइफ बहुत अच्छी नहीं होती, एंजॉय नहीं कर पाते हैं बेड प्लीजर को। वाटर से खतरा है पिता को, ठीक है। तीर्थ में जो नदियों वदियों का स्नान होता है उनसे भी बच के रहना चाहिए अगर केतु किसी के लगन में हो या जिस भी हाउस में। केतु अगर Jupiter से टेंथ में होगा तो काफी ज्यादा प्रोफेशनल लाइफ में टेंशन देगा केतु। यहाँ पे पिताजी हो सकता है बहुत छोटी उम्र में चल बसे या घर की जिम्मेदारी बहुत ही कम समय में बहुत छोटी उम्र में व्यक्ति अपने ऊपर उठा ले, या पिताजी किसी काम लायक ना बचे, इस बात की भी बहुत बड़ी संभावना है। सत्ताईस साल की उम्र के आसपास पिता के ऊपर मौत का खतरा आता है या कुछ सिचुएशन खराब हो सकती है। जिनके चार्ट में केतु टेंथ हाउस में है, Jupiter से टेंथ में है, तो ये अपना मीडिया फील्ड या पब्लिक इंडस्ट्री में बहुत अच्छा करियर बनाने के चांसेस हो जाते हैं। छोटे भाई की कम एज में या नेचुरल डेथ होने की संभावना है। लिखिए मदर के लिए लिखिए, एजुकेशनल करियर में काफी ज्यादा हर्डल्स फेस करना पड़ता है और माँ की जो मैरिड लाइफ है बहुत अच्छी नहीं होती। आपके बहुत ही पावरफुल एनिमीज भी हो सकते हैं Jupiter से अगर टेंथ में केतु है, पावरफुल अच्छे वाले। स्पाउस को ऐसा मकान ले सकता है, स्पीड ज्यादा है, स्पाउस कोई ऐसा मकान ले सकता है जो कि गली के आखिरी का मकान हो, इस तरीके से। चलो लिखो भैया, स्पाउस जो है वो अपनी लाइफ का मतलब डोमेस्टिक लाइफ अच्छी नहीं होगी, लेकिन मतलब मटेरियलिस्टिक चीजों की तरफ अप्रोच भी होगी और उन्हें प्राप्त भी कर सकते। माइग्रेन इश्यूज होना संभव है पिताजी को। पिताजी बहुत स्ट्रांग होते हैं, प्रीचर हो सकते हैं, कोई फैकल्टी मेंबर हो सकते हैं, ठीक है। केतु आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड स्पीच में महारथी बनाता है कभी कभी। तो Jupiter से नेक्स्ट हाउस में केतु होने का मतलब बोल्ड होता है व्यक्ति बोलने। बोल्डनेस जो, जो शब्द है ना वो केतु ही ला के दे सकता है किसी को। Jupiter से अगर इलेवेंथ में केतु है तो नेटिव के लिए लिखो सबसे पहले, उसके जो मित्र होंगे वो बहुत ही डोमिनेटिंग और रूलर नेचर वाले होंगे। पैंतालीस साल की उम्र के आसपास बहुत अच्छा फाइनेंशियल गेन होता है, तो लाइफ में कुछ बहुत बड़े बेनिफिट्स होते हैं फोर्टी फाइव ईयर के आसपास। और बच्चों की थोड़ी लाइफ प्रॉब्लमेटिक हो सकती है, संतान की। ब्रदर की जो फाइनेंशियल स्थिति थोड़ी ऊपर नीचे हो सकती है, लेकिन स्पिरिचुअल जर्नी बहुत अच्छी होती है। माँ बहुत खर्चा करने वाली होती है और काफी प्रॉब्लम फेस करती हैं फैमिली फैमिली की वजह से। माँ थोड़ा सा रफ टफ बोलने वाली हो सकती है, ठीक है। चिल्ड्रन जो है उनकी मैरिड लाइफ में दिक्कत आ सकती है या प्रोफेशनल लाइफ में कोई दिक्कत आ सकती है।
पति और पत्नी में डिफरेंस ओपिनियंस हो सकते हैं बच्चों के। बच्चे की जब शादी होगी तो उनके आपस में मैरिटल डिफरेंस ओपिनियंस में दिक्कत आएगी। फादर और मदर के साथ भी डिफरेंस ओपिनियंस हो सकते हैं और फादर और आपके साथ भी डिफरेंस ओपिनियंस हो सकते हैं। तो नेटिव कभी कभी बहुत सारा खर्चा कर देगा, जिसकी वजह से लाइफ में काफी चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। इसलिए जो भी काम करिए बहुत सोच विचार के इन्वेस्टिगेट करके करिए। अपेक्षाएं बहुत ज्यादा इस लेवल पे ना बढ़ जाएं कि आप ओवर एक्सपेंडिचर कर ले जाएं लाइफ में। मैंने क्या बोला, कुछ भी करने से पहले इन्वेस्टिगेट करो, इस चीज की आपको जरूरत है भी कि नहीं। ये है केतु। अब एक बात बताएं, Jupiter से फोर्थ में केतु होगा तो पारिवारिक सुख नहीं मिलता है, घर का सुख प्राप्त नहीं होता है। तो केतु को कैसे सही करोगे? घर बनाओ ही नहीं, आश्रम बनाओ। समझ आ रही बात? आश्रम में रहोगे तो बढ़िया रहेगा, घर होगा तो तकलीफ हो। तीर्थ में चले गए, तीर्थ के किनारे बना लिया, एकांतवास में चले गए, कुछ ऐसे घर बने आपके जो तीर्थों में है, तो चौथा भाव यूटिलाइज हो गया। केतु को यूटिलाइज करने का एकमात्र तरीका है, अगर उससे आप बचना चाहते हो तो वहां पे पर्सन, प्लेस और थिंग रिलीजियस ला दो, अध्यात्म ला दो, पूजा पाठ ला दो, हो गया, मैनेज हो जाएगा। सेवंथ हाउस में पति पत्नी ध्यान एक दूसरे पर नहीं दे पा रहे हैं, मैरिटल लाइफ अच्छी नहीं है, तो संन्यास लेने का विचार बना लो, क्या जरूरत है। जब आपके जीवन में आपको टेस्ट मिलना बंद हो जाए या खत्म हो जाए तो उस समय आध्यात्मिक यात्रा का प्रारंभ होना चालू होता है। तो फिर झेलिए मत। अगर आपको लगता है कि आप ये चीजें आपके लिए सही नहीं है या आपका इनमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं रह गया, पहले एक दो बार इन्वेस्टिगेट कर लीजिए, खुद को चेक कर लीजिए, महीना, दो महीना, चार महीना, छह महीना उनके बिना अलग रह के देख लीजिए। अगर ऐसा करना संभव हो पाता है तो उसकी लिमिट्स को बढ़ाते जाइए, एकदम से संन्यास मत लीजिए, एकदम से चीजों को मत छोड़िए, इन्वेस्टिगेट करिए। कभी-कभी क्या होता है कि आप छोड़ के चले गए, फिर पत्नी की याद आने लगी, परिवार की याद आने लगी, घर की याद आने लगी, तो अब टेंशन भी बढ़ गया। तो पहले उसकी प्रैक्टिस करिए। बात समझ आ रही है? तो केतु का काम जानते हो क्या है? आपको डिटैच करना। केतु आपकी कुंडली के जिस भी हाउस में बैठा होगा Jupiter से, आपको वहां से डिटैच करेगा, माँ से, परिवार से, चीजों से, एजुकेशन से डिटैच करेगा। तो उसकी जगह पे अटैच कहाँ पे होगे? उसकी चीजों में अटैच हो सकते हो। और कुछ पढ़ोगे तो पढ़ने नहीं देगा, और कुछ करोगे तो करने नहीं देगा। भाषा भी है केतु, किसी भी प्रकार की भाषा को पढ़ना केतु है। जैसे लॉ की एक भाषा होती है, धारा 402 लगा है, 336 लगा है, 100 क्या है, लग जाती ना धाराएं। इस धारा के अंतर्गत चालान हुआ, इस धारा के अंतर्गत आपको जेल हुई है। भाषा ही तो है, कंप्यूटर की भाषा, ज्योतिष भी एक प्रकार की भाषा है। तो अगर चौथे में आ रहा है, नाइन्थ में आ रहा है, फिफ्थ में आ रहा है, तो आप ऐसी भाषा के जानकार हो सकते हैं, कई भाषाओं के भी जानकार हो सकते हैं।
केतु ये प्लेस, पर्सन और थिंग। अब कोई कहे नहीं सर सेवंथ में मेरा केतु है, हमारी तो मैरिड लाइफ बहुत अच्छी चल रही है, तो हो सकता है वाइफ बहुत धार्मिक मिल गई हो, अरे धार्मिक क्षेत्र से आई हुई मिल गई हो, हरिद्वार में रहती थी, वृंदावन में रहती थी, घर वहीं था, तीर्थ से संबंध बन गया कोई आपके स्पाउस का। बात समझ आ रही है? तो कभी भी कोई चीज बोलने से पहले चेक करना होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि वो चीज यूटिलाइज हो रही हो, कहीं वहीं से तो नहीं, ओरिजिन क्या है। तो अगर वो ओरिजिन है तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगी कभी भी। अब Jupiter से सिक्स में केतु है तो बोला जाता है भाई आपको पेट एनिमल से और सर्वेंट से खतरा है। क्यों खतरा है? बिना इन्वेस्टिगेट किए, बिना जानकारी किए, बिना उसके बारे में समझे, बिना उसके बारे में तहकीकात किए अगर रखोगे तो चूना लगा के जाएगा। और आपने उसको रखने के पहले बहुत अच्छी इन्वेस्टिगेशन कर ली, बहुत अच्छी जानकारी कर ली, एग्रीमेंट्स करा लिए, चीजें करा ली, अब उसकी मजाल नहीं है वो छोड़ के चला जाए, केस कर दो तो डरा के रखो उसको। कंपनी जब आप ज्वाइन करते हो तो कितने सारे डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंटेशन होते हैं, होते हैं नहीं होते हैं? तीन महीने पहले आपको बताना पड़ता है कोई दूसरी कंपनी ज्वाइन करने के लिए। ऐसे आप छोड़ नहीं सकते, बीच में आप भाग नहीं सकते। क्यों है? इसीलिए तो है, केतु है इसलिए। लिखा पढ़ी में काम करो, लिखा पढ़ी करवाओ, हिसाब किताब लो, किसी पर अंधा विश्वास मत करो। करो तो उसके पीछे आपने बहुत बड़ी रिसर्च करी हो कि व्यक्ति आपके साथ नहीं कर सकता है, तो फिर बढ़िया है। और अगर आपने बिना रिसर्च किए, बिना जानकारी प्राप्त किए, बिना जाने समझे सोचे समझे अगर कोई बड़ी जिम्मेदारी दी या कोई चीज दी तो आपका वो काटेगा, ये संभावना बहुत बड़ी है। तो केतु यूटिलाइज होता है स्पिरिचुअलिटी से, केतु यूटिलाइज होता है इन्वेस्टिगेशन से, इन सब चीजों से यूटिलाइज हो जाता है। और हाँ, बहुत ज्यादा शक भी मत करो, तब भी लोग भाग जाते हैं। अब Jupiter से सिक्स में केतु है तो इन्वेस्टिगेशन पे ध्यान दो। अब उसमें बार बार संदेह करते रहेंगे, बार बार चीजें करते रहेंगे तो भी दिक्कत है, तो आपके संबंध खराब होंगे। उल्टा सीधा बकने से बचो, बोलने से बचो, करने से बचो, एक्शंस लेने से बचो। केतु है, फाइटिंग में मत जाइए, कॉन्फ्लिक्ट्स में मत जाइए, ईगो हर्ट मत करिए, क्योंकि ईगो सन नहीं है, ईगो सब बहुत बड़ा केतु है। कभी कभी हम भूल में ऐसा कुछ भी बोल जाते हैं अपने सर्वेंट को जिसकी वजह से उनका ईगो हर्ट हो जाता है, और वो फिर बाद में कहते हैं भाई अब कुछ भी कर लेंगे लेकिन यहाँ नहीं रहेंगे। बात समझ आ गई? तो ये चीजें भी होती हैं। तो बहुत सोच के, विचार के, समझ के, चाहे स्पाउस हो, चाहे आप हो, चाहे कोई भी हो, जहां भी आपका केतु वहां ईगो हर्ट नहीं करना। वहां कोई भी डिसीजन लेने से पहले उसके पीछे बहुत ही इन्वेस्टिगेशन करना है, उसके बाद कोई चीज करनी। सातवें में केतु मिले जिस हाउस से, जिस हाउस के सिक्स में केतु मिले, जिस हाउस से एट्थ में केतु मिले, जिस हाउस से ट्वेल्थ में केतु मिले, उन चीजों में अगर प्रॉब्लम आ रही है तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई श्राप हो सकता है उसके पीछे, या कोई इविल आई हो सकती है। कभी कभी हाई लग जाती है, इसलिए केतु छुपाने को, रहस्य को रिप्रेजेंट करता है। केतु कहता है हम जिस प्लेनेट के आगे पीछे हैं उस चीजों को छुपाओ। जैसे केतु सैटर्न का कॉम्बिनेशन है तो अपने स्टाफ के बारे में बहुत जानकारी मत दो, अपने क्लाइंट्स कौन कौन है, किन के साथ आपके काम चल रहे हैं, किन के साथ आपके कोलैब्स हैं, किन के साथ आप इस समय काम कर रहे हो, आपका कस्टमर कौन है, मत बताइए, शेयर मत करिए, डिस्क्लोज मत करिए, तो चला जाएगा। वीनस केतु का कॉम्बिनेशन है या केतु वीनस का कॉम्बिनेशन, अपने धन के बारे में मत बताइए, पत्नी की बहुत बड़ाई मत करिए, स्पाउस की बहुत बड़ाई मत करिए, केतु मार्स का कॉम्बिनेशन है या मार्स केतु का कॉम्बिनेशन फीमेल के लिए। उन चीजों को छुपा के रखो, पर्दे में रखो, संकोच करो बताने में। समझ आ रही बात? हर चीज खुला हुआ नहीं होता, कुछ चीज बंद भी अच्छी लगती, सब चीज खोल दोगे तो फिर बड़ी दिक्कत। जो चीज ढकने की जगह है, भाई हम अंडरगारमेंट्स क्यों पहनते हैं? एट्थ हाउस, एट्थ हाउस का संबंध केतु राहु से ही है। छुपा के रखिए कुछ चीजों, हर चीज दिखाने वाली नहीं होती है, बताने वाली नहीं होती है, फिर नजर लग जाती है। और एक बात बताएं, अपने मुंह से तो कभी बताने नहीं है, ईगो में आके नहीं बताना है तो लग जाएगी। किसी को जलील करने के लिए नहीं बोलना है। कभी कभी क्या होता है ना, व्यक्ति नीचा दिखाना चाहता है किसी को, क्योंकि केतु नीचे वाला आदमी है, जमीन वाला आदमी है ना, जमीन से भी नीचे का आदमी है, तो गिरा हुआ प्लेनेट एक तरीके से अगर आप कहो तो। तो अगर आपकी कोई नीचा दिखाने की आदत पड़ गई, डोमिनेटिंग नेचर पड़ गया, नीचा दिखाने की प्रवृत्ति हो गई, तो खेल खत्म हो गया। आपके पास अच्छी गाड़ी है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन किसी के पास नहीं है तो आप उसको नीचा दिखाएं तो ये चीज भी ठीक नहीं है, है कि नहीं है सही? तो केतु जिस हाउस में बैठा उसको कभी नीचा मत दिखाना, ध्यान रखना, हाई लगता है फिर उस केस में। हर जगह नीचा दिखा दो, हर व्यक्ति को दिखा दो चलेगा, केतु जिस हाउस में बैठा उसको नीचा नहीं, ठीक है। Jupiter से केतु अगर ट्वेल्थ में, तो ब्लड प्रेशर में तकलीफ आती है या इंटरेस्ट नहीं होता है सेक्स में, ऐसा बोला जाता है। मोक्षा की तरफ जाने का one of the best combination. हमेशा पराशरी ज्योतिष में भी ऐसा बोला जाता है कि Jupiter मतलब लगन से फोर्थ में, नाइन्थ हाउस में या ट्वेल्थ हाउस में अगर केतु होता है तो ये चार्ट मोक्ष, ऐसा व्यक्ति मोक्ष प्राप्त करता है। लेकिन थोड़ा सा संशोधन होना चाहिए। अगर आपकी कुंडली में फोर्थ में केतु है, नाइन्थ में केतु है, ट्वेल्थ में केतु है Jupiter से, तो आपके अंदर कैपेबिलिटी है मोक्ष को प्राप्त करने की। अगर आप प्रयास करेंगे तो आपको प्राप्त होगा, प्रयास नहीं करेंगे तो प्राप्त नहीं होगा।
और जिनके भी चार्ट में फोर्थ में केतु मिलेगा, नाइन्थ में केतु मिलेगा और ट्वेल्थ में केतु मिलेगा, उनकी ये लाइफ हेल होगी। लिख लो, सब कुछ होते हुए भी सुख नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? रीजन ही यही है कि आप को ये जो जन्म मिला है वो भोग करने के लिए नहीं मिला है, योग करने के लिए मिला। और जहां बहुत भोग है वहीं पे योग भी है, और कभी-कभी बहुत भोग के बाद ही योग का जन्म होता है। दोनों बातें। ब्रदर के प्रोफेशनल लाइफ में प्रॉब्लम आती है, पर्सनल लाइफ में भी प्रॉब्लम आती है। माँ स्पिरिचुअल पर्सन हो सकती हैं, बहुत सारी लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल हो सकती है स्पिरिचुअल को लेके, स्पिरिचुअलिटी को लेके। बच्चे जो हैं वो थोड़ा सा डिप्रेसिव मेंटालिटी के हो सकते हैं क्योंकि फिफ्थ से एट्थ में। आपके लिए ये combination one of the best combination है, लेकिन आपकी संतान के लिए ये combination one of the worst combination. किसी संतान की डेथ भी हो सकती है। स्पाउस को अगर कोई दिक्कत आती है और एलर्जिक प्रॉब्लम आती है तो भी इविल आई या नेगेटिव एनर्जी का इन्फ्लुएंस हो सकता है। स्पाउस के साथ डिफरेंस ओपिनियन होना संभव है। छत्तीस साल की उम्र में पिताजी ने ट्रैवलिंग के थ्रू कोई बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम फेस करी हो, इससे संबंधित बहुत बड़ी संभावना है। ठीक है, ये रहा आपका Jupiter से बारह भावों में केतु का फलित। मैं प्रयास कर रहा हूं आपको थोड़ा सा अष्टक वर्ग भी पढ़ाऊंगा आपके सिलेबस में, नवमांश भी पढ़ाऊंगा, ठीक है, और थोड़ा सा बीएनएन वास्तु भी पढ़ाएंगे, ठीक है। पूरा तो नहीं पढ़ा सकते क्योंकि बीएनएन वास्तु अपने आप में दस बारह क्लास ले सकता है, इतना बड़ा वो सब्जेक्ट है, बट उसका जो पूरा का पूरा कोर होगा, जिससे आप, क्योंकि आपने इतना बड़ा कोर्स पढ़ा है अभी बीएनएन का, तो मैक्सिमम चीजें आपको समझ आ जाएंगी, आप को रिलेट कर लोगे थोड़ा भी बताने में। हाँ, सब कुछ मतलब कुछ छूटेगा नहीं। नवमांशा भी पढ़ाएंगे कि बीएनएन के थ्रू नवमांश पे कैसे काम करते हैं, अष्टक वर्ग पे बीएनएन के थ्रू कैसे काम करते हैं, क्योंकि ये सब इंडिविजुअल भी लोगों ने बहुत सारे कोर्स बना रखे हैं बीएनएन के, ठीक है, लेकिन हम आपको इसी में सब कुछ पढ़ाएंगे, ठीक है। तो, तो अभी क्या है ना, दो तीन क्लास अगर आपको ऐसे दे दी तो अपने को टाइम बहुत अच्छा खासा मिल जाएगा। अगर कहीं थोड़ा बहुत एक दो क्लास में टाइम ज़्यादा भी लगेगा तो वी कैन मैनेज, ठीक है। तो अदरवाइज क्या होता है, लास्ट में फिर काफ़ी चीज़ें छूटने के कगार पे आ जाती है और फिर उनको किसी तरीके से फिनिश किया जाता है तो उतना मज़ा नहीं आता। तो कम से कम दो से तीन क्लासेस मैं अपलोड कर दूंगा ताकि आपको किसी भी तरीके की कोई मतलब तो टाइम वेस्ट भी नहीं होगा, ठीक भी रहेगा, है ना, और कुछ एडिशनली पढ़ा देंगे आप। आज के लिए इतना ही, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, जय श्री राम।